तो आप सबको जोहार। और आपने हाल ही में कुछ खबरें यहाँ पर उड़ती उड़ती सुनी होंगी, हालांकि उनमें से ज़्यादातर तो सच भी पाई गई हैं कि यहाँ पर अबुआ आवास योजना के तहत जो भी लाभ मिलना चाहिए लाभुकों को, वो मिलने के बजाय उल्टा हो रहा है। दरअसल हो ये रहा है कि लोग जो है यहाँ पर पैसा लूटने का काम कर रहे हैं अबुआ आवास योजना को देने के बजाय, जो कि देखा जाए तो यहाँ पर गरीब जनता को मुफ्त में देना चाहिए, लेकिन उसको दिलवाने के लिए भी यहाँ पर लोगों से पैसे लूटे जा रहे हैं। तो उसी को लेकर कार्रवाई करते हुए यहाँ पर मिथिलेश कुमार ठाकुर ने एक ट्वीट किया है, जहां पर उन्होंने बोला है कि आज समाहरणालय गढ़वा के सभागार में अबुआ आवास योजना एवं राज्य सरकार की विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं को लेकर समीक्षा बैठक की। बैठक में अबुआ आवास योजना का लाभ अधिक से अधिक योग्य लाभुकों को पहुंचाने का निर्देश दिया है। अबुआ आवास योजना यहाँ पर झारखंड सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है। हमारी सरकार साल 2027 तक राज्य के सभी 20 लाख परिवार जिनके पास पक्का मकान नहीं है, उनको यहाँ पर अपना पक्का घर देने के लिए दृढ़ संकल्पित है। अगर कोई बिचौलिया लाभार्थी को यहाँ पर अबुआ आवास योजना का लाभ दिलाने के एवज में पैसा मांगने की यहाँ पर कोशिश करता है या फिर मांगता है, तो उसके विरुद्ध यहाँ पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। बाकी आपको क्या लगता है, इसको लेकर आपकी क्या राय है, आपकी क्या विचार है? क्या आपको लगता है कि ये जो बात बोली जा रही है कि यहाँ पर कड़े से कड़े कदम उठाए जाएंगे, कोई कार्रवाई की जाएगी, लगता है कि यहाँ पर सच में कुछ कार्रवाई होगी या फिर नहीं? जब सिस्टम में ही लोग यहाँ पर देखा जाए तो करप्ट हैं और वो लोग यहाँ पर सरकार के द्वारा ही अपॉइंटेड हैं, तो आपको क्या उम्मीद लगता है कि यहाँ पर जो सरकार है वो कुछ सख्त यहाँ पर एक्शंस ले भी पाएगी या फिर नहीं? जोहार।